Hello students, welcome to AffairsCloud Learn to Lead. My name is Vikas Rana. So students, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर क्लाउड्स के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं थ्रू प्ले स्टोर। ये एप्लीकेशन एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए अवेलेबल है। Once you have downloaded, log in through your Gmail ID and आपको होम पेज पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। आप होम पेज पे देखेंगे आपको जो भी कोर्स ऑफर किए जाते हैं हमारे द्वारा एंड जो आपने कोर्स परचेज किया हुआ है। अगर आप विकास 10 का कोड यूज करते हैं तो आपको स्ट्रेट अवे 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। बट हमारा कोर्स इतना बेटर क्यों है? वाई वी थिंक कि हमारा course one of the best course है in the industry for preparing for current affairs, क्योंकि हम current affairs डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, जिसमें से डेली बेसिस पे आपको 20 क्वेश्चंस की क्विज प्रोवाइड की जाएगी जो आपकी रिवीजन में बहुत हेल्प करेगी। एक पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी डेली बेसिस पे of the current affairs of that particular day. Similarly weekly basis पे आपको 50 क्वेश्चंस की क्विज और PDF of compiled current affairs of week and monthly basis पे आपको एक टॉप 100 current affairs की पीडीएफ प्रोवाइड करी जाएगी, जो उस पूरे महीने का current affairs का जिस्ट होगा, जो प्रिपरेशन में रिवीजन पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको लगेगा हम सिर्फ इतना प्रोवाइड करते हैं, लेकिन नहीं, हम इंग्लिश के साथ साथ आपको हिंदी में भी ये सारी चीजें प्रोवाइड करते हैं। नॉट जस्ट दिस, हम आपको बैंकिंग अवेयरनेस के भी current affairs प्रोवाइड करते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस भी डिस्कस कराते हैं ताकि आपकी रिवीजन हो सके फॉर बैंकिंग एग्जाम। इसी के साथ साथ हम एक नई तरीके की पीडीएफ्स आप सभी के लिए लाए हैं, एक इंटरेस्टिंग वे ऑफ लर्निंग, वो है इंफोटेनमेंट इन्फोग्राफिक्स। बड़ा ही मजेदार तरीके से आप इनको एंजॉय करते हुए पीडीएफ्स को पढ़ सकते हैं, तो इनको जरूर चेक कीजिएगा। इसी के साथ साथ हम आपको 20 टॉपिक वाइज current affairs भी रिवाइज कराते हैं डेली बेसिस पे। डेली एक एक टॉपिक की वीडियो आती है हमारे यूट्यूब चैनल पे, जो 20 टॉपिक्स हैं, जैसे apps and web portals, important days, books and authors, आपके national affairs, international affairs, sports, defence, awards, इन सभी टॉपिक्स को हम मंथली बेसिस पे कवर करते हैं। एंड डेली हमारे यूट्यूब चैनल पे आपकी daily videos, monthly videos, weekly videos, topic wise videos, ये सब कवर करा जाता है, जो बहुत हेल्पफुल रहता है प्रिपरेशन के लिए। So I think this is the best course that you can find for current affairs. Hello students, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करेंगे 2 November के। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन रहेगा, तो एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहला है North India first data centre कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया था? तो याद रखेंगे इसको, अगर स्टेट पूछा जाए तो उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश में भी कहाँ पर? ग्रेटर नोएडा में इसको इनॉग्रेट किया गया था। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसका नाम याद रखेंगे। ये किस नाम पे आपका जो डाटा सेंटर है वो कौन सा है? Yotta D one. Yotta D one ये आपका योटा इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशंस के द्वारा डेवलप किया जाएगा। ठीक है, और 3 लाख स्क्वायर फीट का ये डाटा सेंटर रहेगा। पंद्रह हजार, पंद्रह सौ करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट से इसको बनाया गया था और ये आपका रिकॉर्ड 20 मंथ में बन के रेडी हो गया था और अब ये ऑपरेशनलाइज्ड है। ठीक है, इसी में याद रखेंगे ये जो आपका डाटा सेंटर है ना, यहीं से आपकी जो वेरियस कंपनीज हैं जो आपके पास, अ, टेलीकॉम की कंपनीज हो गई या फिर कोई भी दूसरे ऑपरेटर्स होंगे, उन तक डाटा फाइबर कनेक्टिविटी पहुंचाने के लिए जो काम करेंगी वो यही डाटा सेंटर करने वाला है, ठीक है, याद रखेंगे। और इस योटा इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन के जो को फाउंडर एंड सीईओ रहेंगे वो कौन है? सुनील गुप्ता। हेडक्वार्टर कहाँ पे रहेगा इसका? मुंबई, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट आ जाता है रिन्यू। रिन्यू एक कंपनी है, इनके द्वारा भी टाइप एक टारगेट सेटअप किया गया है कि हम 2040 तक नेट जीरो फर्म बन जाएंगे। नेट जीरो फर्म बनने की उनके द्वारा बात की गई 2040 तक। ये आपको डायरेक्ट डाटा याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट आ जाता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि which site became the India's first to get responsible steel site certification. तो रिस्पॉन्सिबल स्टील साइट सर्टिफिकेशन पहली वो साइट कौन सी बनी? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये है आपकी जमशेदपुर साइट। जमशेदपुर साइट ये कहां पर है? जमशेदपुर साइट आपकी ये झारखंड में रहेगी, ठीक है। और इन्हीं को अभी पहला, अ, to get the first to get steel, uh, responsible steel site certification से इन्हें सम्मानित करा गया। काफी इंपॉर्टेंट डायरेक्ट क्वेश्चन याद रखेंगे। नेक्स्ट आ जाता है सेवेंथ इंडिया वाटर वीक कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो सेवेंथ इंडिया वाटर वीक आपका कब से कब ऑब्जर्व किया जाता है? 1 नवंबर से लेके 5 नवंबर के बीच में हमने इसको ऑब्जर्व किया 2022 में। यहीं अगर मैं पूछूं सिक्स्थ इंडिया वाटर वीक कब ऑब्जर्व किया जाता है, तो 24 सितंबर से लेके 28 सितंबर तक इसको ऑब्जर्व कराया गया। अब जो सातवां एडिशन है इंडिया वाटर वीक का, उस किस थीम पे बेस्ड है, क्या थीम रहेगी उसकी? तो उसकी जो थीम है वो है water security for sustainable development and with equity. I repeat, water security for sustainable development with equity, ये आपकी थीम रहेगी इंडिया वाटर वीक की, जो कि फर्स्ट से फिफ्थ ऑफ नवंबर के बीच में ऑब्जर्व करा जाता है। नेक्स्ट आ जाता है वर्ल्ड वीगन डे। वीगन कौन होता है? वो व्यक्ति जो कोई भी आपके एनिमल प्रोडक्ट्स को कंज्यूम नहीं करता है, मतलब चाहे वो मिल्क हो, चाहे वो एग्स हो, चाहे वो मीट हो, चाहे वो चिकन या कुछ भी हो, ठीक है, वो एनिमल प्रोडक्ट्स को कंज्यूम नहीं करता है। वेगन व्यक्ति सिर्फ वेजिटेबल या फिर आप कह सकते हैं प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट्स को खाता है, कंज्यूम करता है, तो वो वेगन होता है। तो वर्ल्ड वेगन डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? फर्स्ट नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। और पहली बार वर्ल्ड वेगन डे कब ऑब्जर्व किया गया था? 1994 में हमने पहली बार वर्ल्ड वेगन डे को ऑब्जर्व करा था। नेक्स्ट कुछ वन लाइनर्स रिवाइज करते हैं। महाराष्ट्र गवर्नमेंट सेटअप करेगा साइबर इंटेलिजेंस यूनिट को, इंपॉर्टेंट। यूनियन मिनिस्टर फगन सिंह, इन्होंने इनॉग्रेट किया सरस फूड फेस्टिवल 2022 के लिए। Chenab white water rafting festival कहाँ पर होता है, कहाँ पर हुआ ये? शिबनोट में, जम्मू एंड कश्मीर में। मालाबार वो पहले इंडियन ज्वेलर बने to import gold to UAE Under comprehensive economic partnership agreement, जिसको सेपा भी बोला गया। देन पीएम मोदी ने इनॉग्रेट किया maze garden, house boat service and Miyawaki forest, कहाँ पर? गुजरात में। वर्ल्ड का टॉलेस्ट शिवा स्टैचू कहाँ पर लोकेटेड है? राजस्थान में। लॉर्ड बुद्धा का स्टैचू, सिटिंग स्टैचू कहाँ पर है? ये बोधगया बिहार में है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे third edition of Indo Pacific Endeavour exercise. ये इंडियन नेवी के द्वारा कराई, ऑस्ट्रेलियन नेवी के द्वारा कराई जाती है और अभी ऑस्ट्रेलियन नेवी शिप्स अराइव करे हैं विशाखापट्टनम में ताकि इंडियन नेवी के साथ ये एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कर सकें। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है ऑस्ट्रेलियन नेवी इस एक्सरसाइज के दौरान, जो कि इंडो पैसिफिक एंडेवर एक्सरसाइज है, इसके दौरान कुछ काफ़ी कंट्रीज में पार्टिसिपेट करती है, अराउंड 14 कंट्रीज में ट्रैवल करती है, जहां पर ये अलग-अलग कंट्रीज में जाके उनके साथ एक्सरसाइज कंडक्ट कराती है। ये 14 कंट्रीज जैसे आप देख सकते हैं Vietnam, Philippines, Bangladesh, Sri Lanka, Laos, Cambodia, India, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, इन सब के साथ ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराती है। फिर इसमें जो ऑस्ट्रेलियन नेवी के जो शिप्स हैं एच एम ए एस एनएक्सैक, एनजैक और एच एम ए एस एडिल्डा, इन दोनों ने पार्टिसिपेट किया और इन्होंने लैंड किया विशाखापट्टनम में, जहां पे अब ये इंडियन नेवी के साथ एक्सरसाइज कंडक्ट कराएंगे, जो कि है third edition of Indo Pacific Endeavour exercise. Next आ जाते हैं हम नॉर्थ इंडिया का पहला डाटा सेंटर कहां पर है? ग्रेटर नोएडा में। ये कहां पर है? उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ के द्वारा ये इनॉग्रेट किया गया नॉर्थ इंडिया का पहला डाटा सेंटर। काफी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे, ठीक है। योगी आदित्यनाथ चीफ मिनिस्टर हैं उत्तर प्रदेश के और इन्होंने इनॉग्रेट किया नॉर्थ इंडिया का पहला hyper scale data centre Yotta D one के नाम से। योटा इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशंस के द्वारा इसको बनाया गया है। 3 lakh square feet data centre रहेगा इसका, जो कि 1500 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया और इसको ऑपरेशनलाइज कर दिया गया विद इन 20 मंथ्स। नेक्स्ट आ जाता है हरित आयकर। ये एक आईटी डिपार्टमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा लॉन्च की गई एक स्कीम इनिशिएटिव है हरित आयकर, मतलब Hariyali achievement resolution by income tax. ये एक इनिशिएटिव है on the occasion of national unity day. और नेशनल यूनिटी डे को ही हम क्या बोलते हैं? राष्ट्रीय एकता दिवस। सरदार वल्लभ भाई पटेल की बर्थ एनिवर्सरी पे ऑब्जर्व किया जाता है। तो हरित आयकर नेशनल यूनिटी डे के दिन लॉन्च किया गया था to increase greenery and create micro forest. और किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा। अंडर दिस हरित आयकर initiative, IT department resolves to increase the greenery by planting trees and creating micro forest in and around IT departments buildings and other public areas. तो काफी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नहीं है ये, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है जिनके द्वारा हरित आयकर लॉन्च किया गया।
नेक्स्ट आ जाता है ReNew. ReNew commits to be net zero firm by 2040। जैसे अभी हमने डिस्कस किया था, रिन्यू एनर्जी ग्लोबल लिमिटेड इनके द्वारा एक ईएसजी टारगेट सेट किए गए, environmental social and governance target, जिन्होंने जिसमें इन्होंने बात की कि हम नेट जीरो कार्बन एमिटर बन जाएंगे बाय 2040। इसके लिए इन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज की गई थी, सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट, जिसका नाम रहेगा partnering for transition progressing sustainably prospering together. ये आपकी रिपोर्ट रहेगी जो कि रिन्यूएबल एनर्जी के रिन्यू एनर्जी ग्लोबल के द्वारा रिलीज की गई थी। ठीक, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट कुछ वन लाइनर्स रिवाइज करते हैं। विंड एनर्जी 2023 की जो कॉन्फ्रेंस हुई थी कहाँ पर? चेन्नई में हुई थी। तेलंगाना हैदराबादी हलीम, इसको मोस्ट पॉपुलर जीआई अवार्ड से सम्मानित किया गया। Honesty shops opened in Kerala Ernakulam for school students. Delhi के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने लॉन्च किया प्रॉपर्टी टैक्स एमनेस्टी स्कीम समृद्धि के नाम से, जो थी वन प्लस फाइव ये रेजिडेंशियल के लिए और वन प्लस सिक्स ये आपके कमर्शियल के लिए या नॉन रेजिडेंशियल के लिए। Then Kerala launched mobile app to prevent cyber crime against children. Gujarati new year की बात करें, बेस्तु वर्षा ये सेलिब्रेट किया जाएगा 26 अक्टूबर को। मार्केट गवर्नमेंट इन्होंने अप्रूव किया टेराई एलिफेंट रिजर्व को उत्तर प्रदेश में, और ये यूपी का सेकंड एलिफेंट रिजर्व रहेगा, एज वेल एज कहें तो ये थर्टी थर्ड एलिफेंट रिजर्व रहेगा इंडिया का। गुजरात ने अचीव किया 100% हाउस होल्ड टैप कनेक्शन को अंडर जल जीवन मिशन। दो नए इंडियन बीचेस को अभी ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन से सम्मानित किया गया, और इंडिया में टोटल ब्लू फ्लैग कितने बीचेस को सर्टिफाइड या फिर ब्लू फ्लैग बीच कितने हैं इंडिया में टोटल 12। नेक्स्ट आ जाता है आरबीआई के द्वारा भी पायलट प्रोजेक्ट मतलब ट्रायल बेसिस पे एक डिजिटल रुपी लॉन्च किया गया in the wholesale segment as well as retail segment. ठीक है, याद रखेंगे तो ये होलसेल सेगमेंट में भी रिलीज किया जाएगा और रिटेल सेगमेंट में भी रिलीज किया जाएगा। डिजिटल रुपी की बात कर रहे हैं, हम जानते हैं जब क्रिप्टो करेंसी को बैन किया गया था इंडिया में तो रीज़न यही था कि हम अपनी खुद की एक डिजिटल करेंसी लॉन्च करेंगे और वो डिजिटल रुपी अब लॉन्च कर दी गई है to implement the central bank digital currency और डिजिटल रूपी। किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा ये पायलट प्रोजेक्ट बेसिस पे ये लॉन्च किया गया। ऑलराइट, काफ़ी इंपॉर्टेंट। होलसेल सेगमेंट आपका क्या हो गया, जो बड़े व्यापारी हैं वो यूज़ कर पाएंगे इसको, और इसको ऐसा बताया गया कि इसको पायलट बेसिस पे लॉन्च किया गया है। पायलट बेसिस पे लॉन्च करने का मतलब कि इसको एक छोटे सेगमेंट में लॉन्च किया जाएगा, छोटे एरियाज में लॉन्च किया जाएगा, कुछ लोगों को दिया जाएगा इसकी फैसिलिटी। रीजन बीइंग कि अगर कोई भी इशू आता है तो वो इशू पता लग सके और उस इश्यूज को रिजॉल्व किया जा सके, जबकि हम एक बड़े स्केल पे लॉन्च करें। ठीक है, जैसे इसकी टेस्टिंग हो जाएगी पहले छोटे स्केल पे लॉन्च करने से, और बाद में जब ये प्रॉपर होगा एकदम, कोई भी इसमें बग नहीं होगा, कोई भी इशू नहीं होगा, तब इसको लार्ज स्केल पे लॉन्च किया जाएगा।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे बैंक ऑफ बड़ौदा। इनके द्वारा दो प्रीमियम डेबिट कार्ड्स को लॉन्च किया गया है और इन्होंने पार्टनर किया है वीज़ा के साथ ये। तो बैंक ऑफ बड़ौदा के जो दो क्रेडिट, अ, डेबिट कार्ड लॉन्च किए गए हैं वो कौन से हैं? एक तो है बॉब वर्ल्ड ऑपुलेंस, ये एक super premium Visa infinite debit card रहेगा, इसका मेटल एडिशन रहेगा। और bank of Baroda world sapphire, ये आपका वीज़ा सिग्नेचर डेबिट कार्ड रहेगा, तो ये भी याद रखेंगे, ठीक है। इन दो क्रेडिट कार्ड, इन दो कार्ड्स को, नॉट क्रेडिट और डेबिट, इन दोनों कार्ड्स को पीवी सिंधु जो कि हमारी बैडमिंटन प्लेयर हैं उनके द्वारा अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया था और पीवी सिंधु ही बैंक ऑफ बड़ौदा की ब्रांड एंडोर्सर रहेंगी, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आ जाते हैं, नेक्स्ट अभी इंडिया ने जो पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज हैं उनकी मदद करने के लिए पाँच मिलियन डॉलर डोनेट करने की बात की गई थी। पहला इन्वेस्टमेंट ऑफ 2.5 मिलियन डॉलर जा चुके हैं और अब दूसरा इन्वेस्टमेंट ऑफ, ऑफ दूसरी instalment of this 2.5 million dollar India के द्वारा भी प्रेजेंट किया गया, डोनेट किया गया to United Nations Relief and Works Agency के लिए फॉर पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज। ये जो अमाउंट इंडिया इनको प्रोवाइड कर रहा है वो आपका पैसा कहाँ पर लगेगा? वो पैसा उनकी एजुकेशन में, उनके लिए हेल्थ केयर सेक्टर में जो भी ज़रूरत है उसमें पैसा लगेगा, वहाँ पर ये पैसा जाएगा। फिर उनको जो फूड की रिक्वायरमेंट होती है, जो मेडिसिन की रिक्वायरमेंट होती है, जो शेल्टर्स बनाने की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ पर सारी ये आपको प्रोवाइड की जाएगी, इस अमाउंट का यूज़ किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं एच डी एफ सी अर्गो के द्वारा first of its kind satellite index based farm yield insurance policy को लॉन्च किया गया। बेसिकली ये farm insurance, uh, farm yield insurance policy जो कि सैटेलाइट बेस्ड रहेगी, ये क्या है? जैसे फॉर एग्जांपल आपको हम पैच ऑफ लैंड देते हैं, जैसे ये पैच ऑफ लैंड है किसी फार्मर की, ये अलग किसी फार्मर की है, ठीक है, ये किसी और फार्मर की है। तो अब क्या है कि इस फार्म लैंड पर हम सैटेलाइट से आप देखते हैं, गूगल मैप्स आपने देखा होगा, इंडिया का खुद का नेविगेशन क्या है, मैविक। तो ये क्या है, यहाँ पर वो इजीली देख सकते हैं कि यहाँ पे चेंजेस क्या आ रहे हैं विद द टाइम। काफ़ी टाइम के साथ आप देखेंगे कि चेंजेस क्या दिख रहे हैं, तो उस चेंजेस के बेसिस पे आपको इंश्योरेंस प्रोवाइड की जाएगी by H D F C Ergo farmers को, ठीक है। उनका इस पैच ऑफ लैंड के लिए ये अलग है, ये पैच ऑफ किसी का अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ठीक है। तो एच डी एफ सी अर्गो के द्वारा लॉन्च किया गया एक farm yield insurance policy which is first of its kind insurance solution, जो कि सैटेलाइट बेस्ड इंडेक्स होगा, will be use to provide localised cover at the farm level, ठीक है। This is completely technology, means कोई भी मैनुअल एग्जामिनेशन नहीं होगा कि मतलब पहले कोई आदमी आता था फिर एग्जामिन करता था फिर चला जाता था, लेकिन अब क्या है, कॉन्टिन्यूस एग्जामिनेशन हम कह सकते हैं इन सैटेलाइट की मदद से इन द पर्टिकुलर फील्ड, जिसकी मदद से उनको वो इंश्योरेंस प्रोवाइड करेंगे।
नेक्स्ट आ जाता है साउथ इंडियन बैंक। इनके द्वारा एक app based foreign outward remittance scheme को लॉन्च किया गया। मतलब अगर बाहर से कोई व्यक्ति अपने घर पे इंडिया में पैसा भेजता है तो उसको ईजी बनाने के लिए ये एक सिस्टम लॉन्च किया गया है साउथ इंडियन बैंक के द्वारा। एस आई बी मिरर प्लस ये एक मोबाइल एप्लीकेशन रहेगी जो साउथ इंडियन बैंक के द्वारा लॉन्च की गई और इससे जो नॉन रेजिडेंट एक्सटर्नल्स हैं वो अपना पैसा भेज पाएंगे इंडियंस को ईजिली, ठीक है, याद रखेंगे। और this service is also offered on S I Bernet internet banking platform, ठीक है, एस आई बी अर्नेट जो कि है साउथ इंडियन बैंक अर्नेट। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे National Payment Corporation of India and Zaggle, इन दोनों ने पार्टनर किया ताकि मल्टीपल क्रेडिट कार्ड्स को लॉन्च किया जा सके ऑन रुपे नेटवर्क। और जो जैगल है ना, ये software as a service fintech company है जो कि पायनियर है in digitising the business spending. तो कमिंग बैक याद रखेंगे, मल्टीपल क्रेडिट कार्ड्स को लॉन्च करने के लिए ऑन द रुपे नेटवर्क किन दो ऑर्गेनाइजेशन ने टाइप किया, Zaggle and NPCI, National Payment Corporation of India ने। नेक्स्ट आ जाते हैं नीरज चोपड़ा, गोल्डन बॉय, जो जेवलिन थ्रो इवेंट से रिलेट करते हैं। इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में पार्टिसिपेट नहीं किया गया था ड्यू टू हेल्थ इश्यूज, ठीक है। तो नीरज चोपड़ा को अभी पहला या फिर वो पहले इंडियन बने जिन्होंने डायमंड लीग टाइटल को जीता। देन सिक्किम की बात करें, ये होस्ट करेगा रणजी ट्रॉफी मैचेस को for the first time, important. US Open हुए थे, यूएस ओपन आपका एक ग्रैंड स्लैम होता है, तो मेन सिंगल टाइटल में कौन जीता यूएस ओपन 2022 को? एल्क्रेस गार्सिया। और अगर मैं वीमेन सिंगल टाइटल की बात करूं तो ईगा स्वेतिक ने इन्होंने अपना वीमेन सिंगल टाइटल जीता और एल्क्रेस ग्रेसिया ने गार्सिया ने men single title. Max Verstappen जो कि रेड बुल के लिए ड्राइव, ड्राइव करते हैं, इनकी बात करें तो इन्होंने अभी Italian F one grand prix जीता। एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स इन्हीं के द्वारा जीता जा चुका है। एजरबाईजान ग्रैंड प्रिक्स भी इन्होंने जीता है। नेक्स्ट ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन एरन फिंच, इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है ओडीआई क्रिकेट से। ओडीआई क्या होता है? One day international. Then Robin Uthappa की बात करें, इन्होंने भी रिटायरमेंट ले लिया from all the forms of Indian cricket. Rachael Haynes, इनकी बात करें तो इन्होंने भी रिटायरमेंट ले लिया इंटरनेशनल क्रिकेट से। तो ये थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स फ्रेंड्स। अब आ जाते हैं आपके आज की न्यूज़ पे। सबसे पहले हम बात करेंगे युवा की, युवा टू। नेक्स्ट हम बात करेंगे Bureau of Indian Standards. Bureau of Indian Standards जिसको बीआईएस भी कहते हैं, इन्होंने कभी एमओयू साइन किया है टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस के साथ for active engagement of academia. जो टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस रहेंगे IIT Kanpur, IIT Indian School of Mines Dhanbad and IIT NIT Rourkela, इनके साथ ये अभी टाई अप स्टैंड अप किया है ताकि जो एमओयू साइन अप किया है ताकि जो एजुकेशन है ना उसको बेटर किया जा सके, टीचिंग को बेटर किया जा सके, बेटर और हम साइंस में नए नए प्रोजेक्ट्स पे बात कर सकें। ठीक है, जो भी बच्चों को एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जाता है टीचिंग के लिए, जो टीचर्स को प्रोवाइड किया जाता है उसको और बेटर प्रोवाइड करने के लिए ये एमओयू साइन किया गया BIS, Bureau of Indian Standard and Technical Institutions के साथ। ठीक है, ये इनिशिएटिव है towards institutionalising its engagement with the eminent institutes of the country, ताकि और बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जा सके, टीचिंग को एनहेंस किया जा सके। ठीक है, याद रखेंगे इसको। और जो अभी आपके इंजीनियरिंग डिसिप्लिन है, जो भी फील्ड ऑफ साइंस है, उसमें वेरियस रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए ये टाई अप, ये एमओयू साइन किया गया है। नेक्स्ट न्यूज आ जाती है बाइट एक्सेल। बाइट एक्सेल ने अभी एक एमओयू साइन किया माइक्रोसॉफ्ट के साथ for HR skilling in tier 2 and tier 3 cities. याद रखेंगे बाइट एक्सेल जो कि एक हैदराबाद बेस्ड एडटेक कंपनी है, इन्होंने एक एमओयू साइन किया माइक्रोसॉफ्ट के साथ to offer training in the emerging technologies in the tier 2 and tier 3 cities of the country. काफी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे, ये जो कोलैबोरेशन है ये अलाइन है in the national vision of the providing 1 crore internship opportunities by the year 2025। Next, next हम बात कर चुके हैं इस क्वेश्चन के बारे में कि ज-, ज-, टाटा स्टील्स के जमशेदपुर प्लांट को अभी इंडिया का पहला रिस्पॉन्सिबल स्टील सर्टिफिकेशन से सम्मानित करा गया। काफी important, responsible steel site certification से some has been conferred for the 3 production facilities, steel works, tube division and cold rolling mill. किसके? Of Tata Steel in Jamshedpur steel plant को के 3 डिवीजन्स को ये अभी रिस्पॉन्सिबल स्टील साइट सर्टिफिकेशन से सम्मानित करा गया, जो कि झारखंड में है। अगर साइट का नाम पूछे तो जमशेदपुर स्टील प्लांट याद रखेंगे। ठीक है, तो Jamshedpur site became the India's first site जिन्होंने ज्वाइन किया है exclusive group of steel producing sites around the world to receive the responsible steel certification. Next आ जाते हैं president of India Draupadi Murmu ma'am, इनके द्वारा प्रेजेंट किया गया silver trumpet and trumpet banner to the president's bodyguard. I repeat, जो प्रेसिडेंट के बॉडीगार्ड हैं उनको अभी silver trumpet and trumpet banner से सम्मानित किया गया by Draupadi Murmu ma'am. Highly important. ठीक है, राष्ट्रपति भवन के दौरान इनको सम्मानित, राष्ट्रपति भवन पर ये अवार्ड से सम्मानित या फिर silver trumpet and trumpet banner से सम्मानित किया गया। और पीबीजी कमेमोरेट्स इट्स 250th anniversary, उनकी 250वीं एनिवर्सरी है कि जो बॉडीगार्ड हैं प्रेसिडेंट के, जो कोइंसाइड करती है with the country wide national celebration of Azadi ka Amrit Mahotsav. जैसे झारखंड की बात करें तो it became the third state to have food security atlas. Government ने शेयर किया इन टोटल हेल्थ एक्सपेंडिचर जो है हमारा इंक्रीज हुआ है गवर्नमेंट का शेयर।
फिर इंडिया ने लॉन्च किया joint white paper on urban waste water scenario in India with Denmark. तो क्या याद रखेंगे किन के द्वारा ये जॉइंट व्हाइट पेपर लॉन्च किया गया on water waste scenario India के द्वारा, डेनमार्क के साथ मिलके। फिर स्वच्छता पोर्टल किन के द्वारा लॉन्च किया गया? यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा ये स्वच्छता पोर्टल रिलीज किया गया, लॉन्च किया गया। Art air India, air India ने खुद को रीब्रांड कर लिया है किस नाम से? एआई के नाम से। और एआई कंफ्यूज मन होता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भी बोला जाता है, लेकिन अब एयर इंडिया को भी ये जो आपकी फ्लाइट है, आ, ये आपकी कंपनी है, इनको रीब्रांड करके एआई बोला जाएगा। फिर इसी के साथ साथ अगर रीब्रांडिंग के नाम याद रखें तो आपको पता है कि राजपथ, उसका नाम चेंज करके क्या कर दिया है? कर्तव्य पथ। फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया बीएलओ ई पत्रिका को। इंडिया मेडागास्कर इन्होंने एक एमओयू साइन किया ट्रेनिंग फॉर डिप्लोमेट्स के लिए। तो जो डिप्लोमेट्स हैं उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए इंडिया एंड मेडागास्कर ने एक एमओयू साइन किया। Next, next LIC life insurance corporation ने अभी कैप्री ग्लोबल कैपिटल में 2% स्टेक को बाय कर लिया फॉर 257.37 करोड़ रुपीस। अगर देखा जाए तो यहाँ पर 724.74 पर शेयर पर पीस इन्होंने ये बाय किया और टोटल 257.37 करोड़ रुपीस इन्होंने दिए for 2% stake of the Capri Global Capital Limited. Next आ जाता है गूगल। गूगल ने अभी एक artificial intelligence based startup avatar startup को बाय किया जिसका नाम है ऑल्टर। 100 मिलियन डॉलर का ये बाय आउट रहेगा और अप्रॉक्सीमेटली 822 करोड़ रुपए इन्होंने पेमेंट करी गूगल ने ऑल्टर को to buy the 100% stake in this avatar startup, artificially artificial intelligence based avatar startup जिसका नाम है ऑल्टर। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे चाइना। चाइना हम जानते ही हैं कि 2022 तक ये अपना खुद का एक इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बनाने की बात कर रहे हैं। इसके लिए इन्होंने अभी पहले एक वेंटियन स्पेस मॉड्यूल भी अपना लॉन्च किया था और अब इन्होंने second lab module Mengtian lab module launch किया फॉर द स्पेस स्टेशन. अगर यहीं पे अगर हम इसकी बात करें लॉन्ग मार्च फाइव बी वाई फोर रॉकेट से, जो कि one of the biggest rocket है, इनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। इसी के साथ साथ याद रखेंगे कि जो ये मेंस्टियन है ये क्या है, सेकंड मॉड्यूल है। अगर यहीं पे अगर मैं बात करूं जो पहला मॉड्यूल था वो था वेंटियन लैब। अगर मैं वेंटियन लैब की बात करूं वो क्या थी, वो फोकस करती थी biological as well as space life sciences के ऊपर रिसर्च करने के लिए। लेकिन जो ये मेंस्टियन लैब है ये बेसिकली इनके द्वारा लॉन्च किया गया है पहला space based cold atomic clocks को इनटू द स्पेस, ठीक है, चाइना के द्वारा, याद रखेंगे। नेक्स्ट आ जाता है अभी रिसेंटली एक पोटेंशियल एस्ट्रॉयड जो कि खतरनाक हो सकता है अर्थ के लिए, जो अर्थ को आने वाले 100 सालों के लिए काफ़ी पोटेंशियली हजार्डस है, क्योंकि जो इसका पाथ है वो हमारे अर्थ के पाथ से कोलाइड करता है, कहीं ना कहीं उससे कोलैप्स करता है। तो अगर देखा जाए तो इसका नाम रहेगा 2022 AP7, ये आपके एस्ट्रॉयड का नाम है, जो कि एक नया पोटेंशियली हजार्डस एस्ट्रॉयड डिस्कवर किया गया है। 1.5 किलोमीटर ये वाइड एस्ट्रॉयड रहेगा। Two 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 thousand twelve A P seven इसका नाम रहेगा। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये, क्योंकि हम जो, अ, सन की ग्लेयर की वजह से जो हमारे कुछ स्पॉट्स रह जाते हैं उनको देखने में हमें काफ़ी डिफिकल्टी होती है, तो वहीं पर ये एस्ट्रॉयड को डिस्कवर किया गया अभी और बोला गया कि आने वाले दस, आने वाले 100 साल तक ये काफ़ी पोटेंशियली हजार्डस रहेगा। इसका जो आपका, अ, सन का रोटेशन का टाइम है कि मतलब सन के अराउंड ये एक ऑर्बिट कितने टाइम में पूरे कवर करता है, तो 5 साल रहेगा। और इसका ऑर्बिट जो है ना, it crosses that of the earth, तो ये भी याद रखेंगे। तो देयर इज अ चांस कि ऐसा कोलिजन हमें फ्यूचर में देखने को, बहुत रेयर चांस है, लेकिन there is a possibility. New damselfly, new damselfly species इसको डिस्कवर किया गया अभी ब्रह्मगिरी हिल्स में, और ये ब्रह्मगिरी हिल्स कहाँ है? वेस्टर्न घाट में। तो अभी the researchers of the Travancore nation, Travancore nature history society ने अभी एक नई स्पीशीज ऑफ डैम्सफ्लाई को डिस्कवर किया, जो जिसका नाम रखा गया फ्रांसिस रिटेल। कहाँ पे डिस्कवर किया गया? ब्रह्मगिरी हिल्स में, जो कि कहाँ पर है? वेस्टर्न घाट्स में। नेक्स्ट आ जाता है, हम बात करेंगे third edition of Sultan of Johor cup को जीता किसने? इंडिया ने जीता बाय डिफीटिंग ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, एक चीज याद रखेंगे यहाँ पे जो हम मैं बात कर रहा हूँ ना जोहर कप की, ये इंडिया की थर्ड विन रहेगी। ये जो थर्ड है ना, थर्ड का मतलब है इंडिया की थर्ड विन, लेकिन जो एडिशन की बात करूं तो ये 10वां एडिशन रहेगा सुल्तान ऑफ जोहर कप का। I repeat, 10th edition of Sultan of Johor cup किनके द्वारा जीता गया? इंडिया के द्वारा जीता गया। ये स्पोर्ट्स की, ये अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है? ये अवार्ड आपका हॉकी में दिया जाता है। तो international men's under 21 field hockey tournament हुआ था अभी जोहर बाहरू मलेशिया में हुआ था। ठीक है, और यहाँ पर इंडिया ने तीसरी बार इस टाइटल को जीत लिया, पहली बार 2014 में, दूसरी बार 2013 में, और अब 2022 में इन्होंने 10th edition of Sultan of Johor cup को भी जीत लिया, जो कि हॉकी से रिलेट करता है। इसी के साथ साथ हॉकी इंडिया ने अनाउंस कर दिया 2 लाख रुपए each for each players and 1 lakh rupees each for the support staff of the Indian junior men's hockey team. Volker Turk, इनको अपॉइंट किया गया next UN high commissioner for human rights. Peter Elbers, इनको अपॉइंट किया गया सीईओ ऑफ इंडिगो। संजय खन्ना, इनको अपॉइंट किया गया CEO of American Express India में। प्रसाद के पेनकर, इनको अपॉइंट किया गया chairman of Narayan, Nayara energy. Alright, I repeat, Prasad K Panicker को अपॉइंट किया गया chairman of Nayara energy. Chief justice Munishwar Bhandari ji, इनको अपॉइंट किए गए chairman of prevention of money laundering act. Sibi George, इनको अपॉइंट किया गया इंडिया का next ambassador to Japan. Mark करेंगे इनको भी।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे जमशेद जे ईरानी जी की। इनको स्टील मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था। इनका रिसेंटली निधन हो गया है, ठीक है। 86 इयर्स की एज में इनका निधन हुआ। इनको पद्मा भूषण अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है। ये टाटा स्टील से एसोसिएटेड है विद मोर देन 4 डेकेड्स, मतलब 40 साल से भी ज़्यादा ये एसोसिएटेड है इनसे। इनका जन्म हुआ था 1936 में और इन्होंने टाटा स्टील को ज्वाइन किया था इन 1981। Next, seventh edition of India water week कब ऑब्जर्व किया जाता है? 1 से 5 नवंबर के बीच में हम ऑब्जर्व करते हैं। सेवेंथ एडिशन था। सिक्स्थ एडिशन आ जाता है 24 सितंबर से लेके 28 सितंबर के बीच में 2019 में। अगर मैं बात करूं सेवेंथ इंडिया वाटर वीक की, थीम क्या रहेगी? Water security for sustainable development with equity. चलिए नेक्स्ट आ जाता है वर्ल्ड वीगन डे। क्या थीम रहेगी world vegan, world vegan day का? कब ऑब्जर्व किया जाता है हमें वर्ल्ड वीगन डे? तो हम 1 नवंबर को वर्ल्ड वीगन डे ऑब्जर्व करते हैं और पहली बार ये ऑब्जर्व किया गया था 1994 में, याद रखेंगे। नेक्स्ट, तो फ्रेंड्स ये तो थे हमारे करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं क्विक रिवीजन पे। सबसे पहले हम बात करते हैं Australian navy ship reaches Visakhapatnam to participate in the Indo Pacific Endeavour exercise, जो कि थर्ड एडिशन रहेगा इस एक्सरसाइज का। फिर आ जाता है यूपी के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ, इन्होंने इनॉग्रेट किया नॉर्थ इंडिया का पहला डाटा सेंटर ग्रेटर नोएडा में, जो कि यूपी में है। आईटी डिपार्टमेंट लॉन्चेस हरित, ये आईटी क्या है? Income tax department. Harit Aayakar initiative launch किया गया to create micro forest. Renew ने कमिट किया to be net zero firm by 2040। RBI ने लॉन्च किया pilot project of digital rupee in wholesale segment as well as retail segment. Credit card base of major issuers drop in fiscal year 23 in second quarter over RBI's norms. Bank of Baroda की बात करें, इन्होंने 2 प्रीमियम डेबिट कार्ड्स को लॉन्च किया for its HNI customers. India ने डोनेट किया 2.5 million dollar to UNRWA for welfare of Palestinian refugees और ये सेकंड इंस्टॉलमेंट थी 2.5 मिलियन डॉलर की, मतलब टोटल 5 मिलियन डॉलर ये डोनेट किया था इंडिया ने। एच डी एफ सी अर्गो की बात करें, they launch first of its kind satellite index based farm yield insurance policy. South Indian Bank ने लॉन्च किया app based foreign outward remittances को। जैगल एंड एनपीसीआई ने पार्टनर किया to launch multiple credit cards on RuPay network. BIS ने साइन किया एक MOU with technical institute for active engagement of academia. Byte Excel ने एक एमओयू साइन किया माइक्रोसॉफ्ट के साथ for HR skilling in tier 2 as well as tier 3 cities. Tata Steel's Jamshedpur site became the India's first to get responsible steel site certification. काफी इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे। नेक्स्ट आ जाता है president of India Draupadi Murmu ma'am ने प्रेजेंट किया silver trumpet and trumpet banner to the president's bodyguard. फिर L I C raise their stake in the Capri Global Capital by 2% और इसके लिए इन्होंने दो सौ सत्तावन पॉइंट तीन सात करोड़ रुपए खर्च किए। गूगल ने बाय किया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अवतार स्टार्टअप जिसका नाम रहेगा ऑल्टर। और एवटार क्या होता है, जैसे आपका हूबहू ही बन जाना, आपका एक एनिमेटेड वर्जन, उसको एवटार कहते हैं, ठीक है। और हंड्रेड मिलियन डॉलर के लिए इन्होंने इसको बाय किया। चाइना ने लॉन्च किया second lab module Mengtian lab for the space station. और यहीं पे मैंस्टियन आपकी सेकंड लैब मॉड्यूल है जो कि एटॉमिक क्लॉक्स को लेके गए हैं ये स्पेस में। और जो पहला वेंटियन मॉड्यूल था वहाँ पर आपकी लाइफ के ऊपर बात की जाएगी, लाइफ के ऊपर रिसर्च किया जाएगा। देन 2022 ए पी सेवन, ये एक newly potential hazardous asteroid discover किया गया है, उसका नाम है। न्यू डैम्सफ्लाई स्पीशीज के डिस्कवर की गई ब्रह्मगिरी हिल्स में, जिसका नाम रखा गया Francis Redtail. Then tenth Sultan of Johor cup, tenth edition of this Sultan of Johor cup जीता गया। ये हॉकी से बिलोंग करता है ये कप, और इंडिया ने इसको जीत लिया और इंडिया ने तीसरी बार इस कप को जीता है by defeating Australia. Padma Bhushan awardee Jamshed J Irani ji, जिनको स्टील बैंड ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था, इनका निधन हो गया है। सेवेंथ इंडिया वाटर वीक कब ऑब्जर्व किया जाता है? 1 से 5 नवंबर के बीच में। वर्ल्ड वीगन डे 1 नवंबर को और इंटरनेशनल ओपन एक्सेस वीक 24 से 30 अक्टूबर के बीच में। Then ministry of electronics information technology ने अप्रूव किया महाराष्ट्र का पहला इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर कहाँ पर? पुणे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट, याद रखेंगे। तो ये सारे आपके करंट अफेयर्स थे फ्रेंड्स। अब आ जाते हैं आपके होमवर्क पर। पहला question, which country's president is mandated to bring out the national security strategy? दूसरा, Morbi bridge on the Machchhu river is located in which state? तीसरा, DRDO industry academia centre of excellence has been set in in which institution? चौथा, what is the theme of the vigilance awareness week 2022? पांचवा, as per the RBI act the central bank has to send a report to the government in case of failure to maintain inflation target for how many quarters. तो ये पांच क्वेश्चन फ्रेंड्स आपके होमवर्क रहेंगे। कोई भी क्वेश्चन नहीं आता तो गूगल कीजिए और उसके ऊपर एक दो आर्टिकल्स पढ़िए ही पढ़िए, ज़रूर रहेगा, आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्प मिलने वाली है। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स अगर सेशन पसंद आए तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना एंड वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप हमारे और बाकी करंट अफेयर्स भी पढ़ना चाहते हैं तो जस्ट गूगल पे या यूट्यूब पे जाइए और सर्च बार में लिखिए current affairs, current affairs by Vikas Rana, आपको मेरी सारी वीडियोस मिल जाएंगी जो करंट अफेयर्स की हम डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, जहां पे हम daily current affairs, monthly current affairs, weekly current affairs और टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी हम आपको प्रोवाइड करते हैं, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। So that's all for the day friends, thank you and have a nice day. That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं at the number seven six double seven triple three eight six two, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है विकास टेन। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास 10 का कोड यूज कर सकते हैं, आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा।
और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।